नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा सरमा ने बुधवार को वर्ल्ड कप फाइनल में भारत की हार पर चल रहे राजनीतिक विवाद को एक नया मोड़ दे दिया। शर्मा ने तेलंगाना में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा, भारत उस दिन वर्ल्ड कप हारा जब इंदिरा गांधी की जयंती थी। शर्मा ने आगे कहा कि वो बीसीसीआई से कहना चाहेंगे कि भविष्य में यह सुनिश्चित करना चाहिए कि फाइनल मैच उस दिन आयोजित न किया जाए जिस दिन नेहरू गांधी परिवार के किसी सदस्य का जन्मदिन हो। वर्ल्ड कप में भारत की हार को लेकर चल रही राजनीतिक बयानबाजी के बीच शर्मा बोले, हम हर गेम जीत रहे थे, फाइनल हार गए। फिर मैंने आकर देखा वो दिन क्या था, हम क्यों हार गए, हम हिंदू हैं और मैं दिन के अनुसार चलता हूँ। फिर मैंने देखा कि विश्व कप फाइनल ऐसे दिन खेला गया था जिस दिन इंदिरा गांधी की जयंती भी थी। राजनीति में क्रिकेट वर्ल्ड कप का जिक्र सबसे पहले राहुल गांधी ने किया था। राहुल ने 21 नवंबर को उदयपुर के वल्लभ नगर में जनसभा को संबोधित करते हुए भारत की हार का जिम्मेदार मोदी को ठहराया था। राहुल ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को पनौती कहा। उन्होंने कहा, पीएम मतलब पनौती। अच्छा खासा लड़के वर्ल्ड कप जीत रहे थे, ये अलग बात है, हरवा दिया। भारतीय जनता पार्टी के लोकसभा सांसद रविशंकर प्रसाद ने राहुल गांधी के बयान पर आपत्ति जताई है। उन्होंने राहुल गांधी को प्रधानमंत्री से माफी मांगने को कहा है। प्रसाद ने कहा, आपको क्या हो गया है राहुल गांधी, आप देश के प्रधानमंत्री के लिए ऐसे शब्दों का इस्तेमाल कर रहे हैं। हमारे प्रधानमंत्री ने खिलाड़ियों से मुलाकात की और उन्हें प्रेरित किया। जीतना या हारना खेल का हिस्सा है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।